Hello everyone so MSO four के लिए नेक्स्ट टॉपिक जो हम देख रहे हैं वो है Agrarian क्लासेस देखिए अभी अभी मैंने ऑडियो में टेलीग्राम पे जो ऑडियो है इसमें मैंने आप लोगों के साथ क्या वर्किंग क्लास डिस्कस करा है। यहाँ पे हम लोग बात कर रहे हैं Agrarian क्लासेस की। मैं शॉर्ट में कुछ पॉइंट्स लिख के आपको कहानी बता रही हूँ, बाकी आप लोग थोड़ा थोड़ा इसे डिटेल में एक्सप्लेन खुद से भी कर सकते हैं। Agrarian क्लास की बात की जाए तो एग्रेरियन कौन होते हैं? एग्रेरियन में कौन लोग जाते हैं? वो पर्सन जो बेसिकली एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ में एंगेज है। एग्रेरियन में कौन लोग गए? वो पर्सन जो क्या करते हैं, जो एग्रीकल्चर या एग्रीकल्चर से रिलेटेड एक्टिविटी में एंगेज है। ठीक है? एग्रीकल्चर से रिलेटेड एक्टिविटीज़ हो क्या कह सकती हैं? जैसे कि आपको पता है कि लोग क्या करते हैं, लोग पेस्ट्रोलिज्म का काम करते हैं वहाँ पे, रूरल एरियाज़ की बात करी, करी जाए, हॉर्टिकल्चर का काम करते हैं, ठीक है, फिशिंग हो रही है, पिसीकल्चर वगैरह हो रहा है, ये सब एग्रीकल्चर के अलावा ये सब एक्टिविटीज़ भी हमें रूरल एरिया में देखने को मिलती हैं। तो ऐसे सब काम में इंगेज जो वर्कर्स होते हैं, जो लोग होते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? उन्हें हम कहते हैं Agrarian क्लास। तो ये इंगेज होते हैं एग्रीकल्चर एंड उससे रिलेटेड एक्टिविटीज़ में। ये जो Agrarian क्लास थी ये हमें कब डेवलप्ड होती हुई देखने को मिली? जैसे जैसे हमारे यहाँ पे विलेज डेवलप होने लगे। और विलेज कब होने लगे? जब परमानेंट सेटलमेंट आया। परमानेंट सेटलमेंट नहीं था तो लोग क्या थे? लोग एक जगह से दूसरी जगह मूव करते थे। लोग एक जगह से दूसरी जगह क्या करते थे? लोग प्रॉपर हार्डर्स थे, अपने पशु पक्षी उठाते थे और एक जगह से मूव करके दूसरी जगह चले जाते थे, वहाँ रहे, उस लोकल एरिया पे रिसोर्सेज यूज़ करे, जो भी है खाने पीने का पानी वगैरह। फिर वहाँ पे या तो क्लाइमेट बदल गया या फिर रिसोर्सेज खत्म हो गए, then they move to some other places. तो ये सिस्टम लोगों का चल रहा था। तब तक एग्रीकल्चर नहीं थी। धीरे धीरे जैसे एग्रीकल्चर आई, लोगों को पता चला ये ग्रेन्स हैं जिसको हम क्या कर सकते हैं, हम स्टोर भी कर सकते हैं, इन्हें नॉर्मली भी खा सकते हैं, प्लस इन्हें स्टोर भी कर सकते हैं फॉर द टाइम बीइंग, और फिर इसे लेटर ऑन बाद में खाने के पर्पज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं। तब लोगों ने एक जगह पे टिकना स्टार्ट किया, एक जगह पे रुक के खेती करना स्टार्ट किया, और धीरे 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 फिर एग्रीकल्चर एक बहुत ही मेजर प्रैक्टिस हो गई। आप देखते हो मेजरली जो पॉपुलेशन है हमारे इंडिया की वो एग्रीकल्चर सेक्टर में ही इंगेज है। तो ये वहाँ से कहानी शुरू होके आज तक हमारे साथ कंटिन्यूटी में चल रही है। तो हंटर गैदरर जो लोग होते हैं, पहले हंटर गैदरर होते थे, बाद में ये लोग क्या हुए, सेटलमेंट बसी, सब कुछ हुआ, तो ये एग्रीकल्चरल लेबरर बन गए और वहीं से एग्रीकल्चरल सोसाइटी यानी एग्रेरियन सोसाइटी हमें देखने को मिली। अब यहाँ पे जो Agrarian सोसाइटी होती है या क्लास होती है, यहाँ पे क्योंकि बहुत ज़्यादा काम नहीं है, बहुत ज़्यादा एक्टिविटीज़ नहीं है, तो जो काम का बंटवारा होता है, डिवीज़न ऑफ लेबर होती है, वो बहुत सिंपल होती है। It is quite simple, वो बहुत कॉम्प्लेक्स नहीं होती जैसे कि आपकी इंडस्ट्रियल सोसाइटी में देखने को मिलती थी। आपको याद होगा कि हमने देखा था ऑर्गेनिक और मैकेनिकल सॉलिडेटरी वाला, सॉलिडारिटी वाला कंसेप्ट, जिसमें हमने देखा था कि जो पुरानी प्रिमिटिव सोसाइटी थी वहाँ पे डिवीजन ऑफ लेबर जो था वो सिंपल था, और बाद में जो सोसाइटीज डेवलप हुई वहाँ पे जो आपका डिवीजन ऑफ लेबर था वो क्या था, काफ़ी कॉम्प्लेक्स था, क्योंकि तब और ज़्यादा different sectors, different different sector आने लगे थे, इंडस्ट्री डेवलप हो रही थी, तो काम का जो बंटवारा था वो प्रॉपर समझने में थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स पड़ता था। फीचर की बात करते हैं इसकी, Agrarian क्लासेस के फीचर्स क्या-क्या होते हैं। तो ऑक्यूपेशन की बात करें तो यहाँ का मेजर ऑक्यूपेशन जो है वो एग्रीकल्चर है, ठीक है। मेनली इसके अलावा लोग हमें animal husbandry, horticulture, domestication of plant and animal करते हुए भी यहाँ पे मिल जाते हैं। विलेज कम्युनिटी सिस्टम, यहाँ पे एक प्रॉपर सिस्टम एग्जिस्ट करता है जिसे हम विलेज कम्युनिटी सिस्टम कहते हैं। विलेज एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, एक प्लेस ऑफ मीटिंग, एक प्लेस ऑफ गैदरिंग है जहाँ पे ये सब लोग एक दूसरे से कॉन्टैक्ट में आते हैं और जब लोग एक दूसरे से कॉन्टैक्ट में आके कुछ सोशल रिलेशनशिप्स बिल्डअप करते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, उसी प्रोसेस को हम सोशलाइजेशन कहते हैं। सोशलाइज करना, इंटरेक्ट करना, रिस्पॉन्ड करना, कम्युनिकेट करना to the people in the society, तो ये विलेज, uh, कम्युनिटी सिस्टम के थ्रू होता है। सिंपल डिवीजन ऑफ लेबर अभी ऊपर बताया, यहाँ पे डिवीजन ऑफ लेबर का जो सिस्टम है, जो काम का बंटवारा है, वो कंपैरेटिवली क्या है, इंडस्ट्रियल सोसाइटी के कंपैरिजन में बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। अब यहाँ इंपॉर्टेंस ऑफ फैमिली देखो, क्लियर कट बात है, यहाँ पे फैमिली की इंपॉर्टेंस के बारे में हमें कैसे पता चलता है। एक तो चाइल्ड बियरिंग रिप्रोडक्टिव वाला काम तो है ही है, प्लस रूरल एरिया में जो एग्रेरियन सोसाइटी है, एग्रेरियन क्लास है, यहाँ पे all the members of the family are engaged in that agriculture farm. यहाँ पे जो प्रोडक्शन का काम हो रहा है ना, तो सारे मेंबर जितने भी फैमिली के हैं वो सब उस प्रोडक्शन में क्या हो जाते हैं, एंगेज हो जाते हैं। तो ये एक दूसरे के लिए सब लोग किसका काम करते हैं, इकोनॉमिक यूनिट का भी काम करते हैं। तो चाइल्ड बियरिंग तो हो ही गया, चाइल्ड बियरिंग रिप्रोडक्टिव वाला पार्ट, प्लस इकोनॉमिक यूनिट का भी ये काम करते हैं, ठीक है। यूनिटी सेंटिमेंट होता है, आपस में एक यूनिटी वाली फीलिंग जो है इस पर्टिकुलर ग्रुप में जो आपकी एग्रेरियन क्लास है वहां हमें देखने को मिलती है। इनफॉर्मल सोशल कंट्रोल है, अभी मैंने आपको बताया था, I guess audio में या प्रीवियस वीडियो में ही हमने बात की थी फॉर्मल इनफॉर्मल, ऑर्गेनाइज अनऑर्गेनाइज की। वर्किंग क्लास में हम लोगों ने ऑडियो में बात की थी ऑर्गेनाइज अनऑर्गेनाइज की। तो ऑर्गेनाइज सेक्टर होता है जहाँ पे चीज़ें प्रॉपरली मैनेज हैं, सैलरी फिक्स है, वर्किंग आवर फिक्स है, आपका जो प्रॉपर रिटायरमेंट के बाद you will get the benefit, तो बहुत सारी चीज़ें जो है वो प्रॉपरली मैनेज होती हैं। वहीं इनफॉर्मल सेक्टर में, अनऑर्गेनाइज सेक्टर में ये चीज़ें नहीं होती हैं। तो वही चीज़ है यहाँ पे जो लाइफ जो है वो डोमिनेट करती है आपकी इनफॉर्मल कंट्रोल से। एक तो इनफॉर्मल काइंड ऑफ स्ट्रक्चर होता है यहाँ पे, एक पॉइंट देखो, एक सोशल कंट्रोल अलग है और एक इनफॉर्मल या अनऑर्गेनाइज सेक्टर वाले वर्क बोल दो। इसके अंडर जितने भी काम होते हैं ना इस वाले पर्टिकुलर एग्रेरियन क्लास में, ये जनरली इनफॉर्मल या अनऑर्गेनाइज वर्क होते हैं। ये पॉइंट लिखोगे। अब इनफॉर्मल कंट्रोल का मतलब क्या है कि फॉर्मल कोई एसोसिएशन, कोई ग्रुप, कोई संस्था कंट्रोल नहीं लगा रही है आपकी चीज़ों पे, बट आपके बिहेवियर, आपकी एक्टिविटीज़ पे, आपके फंक्शंस पे कंट्रोल कौन लगा रहा है? कुछ ट्रेडिशन, कुछ नॉर्म्स, कुछ बिलीफ्स, ये हमको किसी तरीके से बांधे हुए हैं। क्लियर? और समटाइम हम इनकी वजह से ऐसे एक्ट नहीं कर पाते जैसा हम करना चाहते हैं। प्लस यहाँ पे जो लोगों की लाइफ है, नेक्स्ट फीचर जो है वो बहुत ही सिंपल और यूनिफॉर्म एक ही तरीके की लाइफ है, बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन हमें लोगों की लाइफ में देखने में नहीं मिलता। Agrarian social structure in India की बात करो तो आपको पता है कि ये जो है agrarian structure, agriculture rural society का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट रिसोर्स है। लेकिन हमारे यहाँ पे जो रिसोर्सेज है इंडिया में जो रिसोर्सेज हैं वो क्या हैं, वो अनइक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड हैं, प्रॉपरली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि एक तो रिसोर्स है ही कम, ठीक है, एक तो रिसोर्स है ही कम, ये ध्यान रखना है। प्लस रिसोर्स के मल्टीपल यूजेस हैं। स्कैरसिटी क्यों हो जाती है रिसोर्स की? एक रिसोर्स के मल्टीपल यूजेस हैं तो समझ ही नहीं आ पाता उसको किस प्रोडक्टिव यूज के लिए आप लगाओगे, ठीक है। प्लस जो आपके ह्यूमन वांट्स जो है ना वो कभी ख़त्म नहीं होती, तो कुछ लोग जिनके पास पहले रिसोर्सेज पहुँच जाते हैं वो इस रिसोर्सेज का ओवर यूज़ और एक्सप्लॉयटेशन क्या कर, करने लग जाते हैं और बाकी लोगों को इसका प्रॉपर रीच नहीं मिल पाती, एक्सेस नहीं मिल पाती, ये चीज़ है। तो not everyone have the access to land, सबके पास तो ज़मीन है ही नहीं। अब क्या है, फ्यू एरियाज जो ऐसे हैं जहाँ पे सबके पास लैंड है लेकिन वो छोटी-छोटी है, तो उतना प्रोडक्टिवनेस नहीं देखने को मिलती। ऐसे एरियाज के लिए ही क्या बात चल रही थी, ऐसे एरिया के लिए ही लोग आजकल की डेट में क्या फॉलो करने लगे हैं, कंसोलिडेटेड लैंड होल्डिंग का कंसेप्ट कि मिलजुल के प्रॉपर कंबाइंड कोई एक फसल उगा लेते हैं आपस में सारे लोग मिलके। फिर अदर एरियाज में क्या है, सिर्फ 40% लोगों के पास ही लैंड है, बाकी जो लोग हैं वो उनके पास लैंड ही नहीं है, वो as a labourer as a worker दूसरे की फील्ड में काम कर रहे हैं या किसी और सिस्टम मतलब कोई और काम में इंगेज हैं। वुमेन को क्या करा जाता है, लैंड ओनरशिप पे एक्सक्लूड रखा जाता है, पैट्रिलीनियल सिस्टम है, वुमेन को लैंड ओनरशिप में राइट ही नहीं दिया जाता। प्लस अगर वुमेन चाहती है तो women can claim the right, लेकिन वो लीगल वे में क्लेम कर सकती है, वो लॉ के थ्रू उसको क्लेम कर सकती है चीज़ों को। तो यही यहाँ पे मेंशन है कि by law the right can be claim, women जो है वो अपने राइट क्लेम कर सकती है। अब Agrarian स्ट्रक्चर में स्ट्रक्चर ऑफ लैंड होल्डिंग की बात होती है, मतलब कुछ बताया ना, कुछ लोगों के पास ज़्यादा लैंड है, कुछ लोगों के पास कम लैंड है, तो स्ट्रक्चर ऑफ लैंड होल्डिंग की वजह से ही क्लास डिफरेंशिएशन देखने को मिलता है। कैसे क्लास डिफरेंशिएशन? कुछ लोगों के पास ज़्यादा लैंड है तो वो लार्ज और मीडियम लैंड ओनर में आ जाते हैं, वहीं कुछ लोगों के पास कम लैंड है तो वो स्मॉल लैंड ओनर बन जाते हैं, या फिर बिल्कुल लैंड नहीं है तो वो एज अ पीजेंट किसी और के खेत में किसी और के लिए कुछ और सर्विसेज प्रोवाइड करके अपना, अ, जो है वेज अर्न करेंगे, तो ये डेली वेज वर्कर बन जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे जो पर्टिकुलर Agrarian स्ट्रक्चर है, यहाँ पे हमें अंडर एम्प्लॉयमेंट भी देखने को मिलती है। अंडर एम्प्लॉयमेंट एक होता है अनएम्प्लॉयमेंट कि आपके पास काम ही नहीं है। अंडर एम्प्लॉयमेंट क्या होता है कि आपके पास प्रॉपर पूरे साल, पूरे साल में से आपके पास कुछ दिनों तक काम नहीं था, तो वो कहलाएँगे, मतलब आपके पास सारे दिन not employed for all the all days in a year, आपके पास काम नहीं था पूरे 365 या 366 डेज में से, तो आप क्या कहलाओगे, अंडर एम्प्लॉयड। तो an under employment is a situation where the person, where the employee do not have work for all the days in a year. अब यहाँ पे कास्ट और क्लास की कॉम्प्लेक्स सी रिलेशनशिप होती है जिसे समझना थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है। एक एग्जाम्पल के थ्रू थोड़ी सी बातें देखेंगे। मैं आपको क्लास स्ट्रक्चर भी बता चुकी हूँ, कास्ट भी बता चुकी हूँ। यहाँ पे Agrarian सोसाइटी में कास्ट के बहुत स्ट्रिक्ट स्ट्रक्चर फॉलो होते थे, कास्ट हिरार्की वाइज डिवाइस होती थी, कास्ट इंटरचेंजेबल होती थी, कास्ट जो है वो कैसे स्क्राइब्ड स्टेटस होते थे, एक्वायर्ड नहीं होते थे। वहीं क्लास जो थी लोग चेंज कर सकते थे। यहाँ पे फिर एक एग्जाम्पल भी दिया है कि कास्ट में जैसे ब्राह्मण जो है वो कास्ट हिरार्की में टॉप पे आते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि ब्राह्मण के पास मेजर लैंड होल्डिंग होती है।
They are not it is not necessary that they are acquiring whole the land इनके पास सारी लैंड होल्डिंग होगी। सो, इसलिए ये क्या होते हैं ये एग्रेरियन स्ट्रक्चर के बाहर है। रूरल सोसाइटी के बाहर नहीं है लेकिन ये एग्रेरियन स्ट्रक्चर के बाहर हमें देखने को मिलते हैं। वहीं एम एन श्रीनिवास ने डोमिनेंट कास्ट और संस्कृताइजेशन का कंसेप्ट भी जो है वो फ्रेम करा है। अब इनकी वीडियो मैं अभी आपके साथ शेयर कर देती हूँ डोमिनेंट कास्ट और संस्कृताइजेशन क्या होता है इन डिटेल में एक वो आप देख लीजिए। और वीडियो जो देखेंगे बाकी अब फास्ट फॉरवर्ड करके आप देख लीजिए टू एक्स की स्पीड पे करके देख लीजिए चाहे तो। वैसे तो मुझे नहीं लगता कि मैं बहुत स्लो बोलती हूँ, मैं ऑलरेडी बहुत तेज़ बोलती हूँ, बोलने की स्पीड मेरी तेज़ है। तो फिर भी अगर आपको लग रहा है कि टाइम लग रहा है तो आप थोड़ा सा और स्पीड तेज करके अपनी यूट्यूब वीडियो की स्पीड तेज करके वीडियोस को जल्दी खत्म कर सकते हैं। So this is all for agrarian society. बाकी अभी मैं जीएस घुरे और आपका ये अर्बनाइजेशन वाली यूनिट के टॉपिक्स पे भी जल्दी वीडियो और ऑडियोज अपलोड करती हूँ।